Mummy'skitchencraft में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे कच्चे aamkisabji, या gujarati में इसको कहते हैं वघारिયું, आमनु वघारिયું, kerinuavagariyu। ये aamkisabji बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक तोतापुरी आम लेनी है, जिसे हमें धो के छील के उसको मीडियम साइज़ के टुकड़े करके इसको साइड पर रखना है। सर्वप्रथम हमें कढ़ाई में तेल रखना है, उसमें राई, जीरा, हींग तड़के में डलता है। तड़के में साथ में इसमें हम एक चम्मच मेथी दाना भी डालते हैं। अगर घर में मेथी दाना सबको पसंद नहीं हो तो हमें अचार का मसाला 1 से 2 चम्मच इसमें हम डाल सकते हैं। ये मैंने अचार का मसाला डाला है। अचार का मसाला जो हम आम की सीज़न में अचार बनाने के लिए बना के रखते हैं, वो मसाला ही हम 1 से 2 चम्मच इसमें डाल देंगे तो ये सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। ट्रैवलिंग के लिए जब हम निकलते हैं, 3 से 4 दिन की या 2 दिन की हमारी जर्नी है, तब हम सोचते हैं कि ऐसी क्या चीज़ बनाएं, ऐसी क्या सब्ज़ी बनाएं कि 2-4 दिन तक ख़राब ना हो। तो आज मैं बताती हूँ, ये सब्ज़ी ऐसी है कि इसे हम 3-4 दिन तक भी साथ में रख सकते हैं और कुछ भी नहीं होता। सिर्फ आप साथ में पराठे या रोटी वगैरह बना के ले लीजिए, या कुछ नहीं हो तो रास्ते में अगर ब्रेड मिल जाता है तो आप ब्रेड लेके उसको भी इसके साथ खा सकते हैं। ये जाम की तरह अच्छा लगता है। अभी स्वाद के अनुसार हमने इसमें नमक डाला है और अभी थोड़ी देर के लिए इसे हिला के हमने इसको ढक लेना है। कम से कम 2-3 मिनट के लिए इसको ढक के रहने देना है। 2 मिनट के बाद इसे एक बार खोल के देख लेना है, क्योंकि आम अगर ज़्यादा पक जाएगा तब भी सब्ज़ी इसकी अच्छी नहीं बनेगी और कच्चा रह जाएगा तो गुड़ और आम मिलेंगे नहीं। इसलिए हमें इस तरह का पकाना है आम को कि ना ज़्यादा गल जाए ना कच्चा हो। अभी हमारे आम को एक आध मिनट और पकाना है, क्योंकि थोड़े से गलेंगे तभी ये सब्ज़ी अच्छी लगती है। अभी लग रहा है कि आम थोड़े पक गए हैं, जिससे ये चमचे से हम लोग काटेंगे तो ये कट जाना चाहिए, मतलब कि हो गया है।
तो अभी हम इसमें गुड़ ऐड कर सकते हैं। मैंने आधा किलो आम लिया है, जिसमें मैंने एक बड़ी कटोरी गुड़ डाला है। ये सब्जी खट्टी मीठी ही अच्छी लगती है। गुड़ डालने के बाद बराबर से मिलाना है। एकदम बराबर मिलाने के बाद उसे फिर से 1-2 मिनट के लिए ढक के रखना है, जिससे गुड़ का पानी बनने के बाद और आम में मिलने के बाद वो सब्जी कैसी बनती है आप देखिएगा। अभी आप देख सकते हैं कि ये गुड़ पिघल गया है और आम भी पक गए हैं। तो ये सब्जी एकदम बढ़िया से तैयार होने की तैयारी में है। लेकिन हमें इसको ज़्यादा समय रखना है, तो इसलिए हम इसकी चाशनी को थोड़ा पकने देंगे। टेस्ट को और बढ़िया करने के लिए हमें एक चम्मच इसमें साबुत धनिया और एक चम्मच इसमें सौंफ भी डालनी है। अभी टाइम आ गया है इसमें लाल मिर्च डालने का। अभी हम लाल मिर्च और हल्दी पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च हम कश्मीरी डाल सकते हैं या तीखी वाली भी डाल सकते हैं। तीखी वाली मतलब आप तेजा मिर्ची या रेशम पट्टी कोई भी मिर्च डाल सकते हैं। अभी साथ में हमने धनिया जीरा पाउडर भी डाल दिया है। फिर हम एक आध मिनट और इसको हिलाएंगे और इसको बराबर से मसाला को भी मिलने देंगे। इसके बाद हम देखेंगे कि हमारा गुड़ की जो चाशनी है वो मोटी होने लगी है, मतलब ये सब्ज़ी अभी काफ़ी दिनों तक, काफ़ी महीनों तक रह सकता है। ट्रेन में सफ़र के दरमियान हम रोटी और पराठा के साथ ये सब्ज़ी ले जा सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन में भी पराठा के रोल के अंदर लगा के भी हम दे सकते हैं। तो ये ज़्यादा पसंद करने वाली बच्चों को और बड़ों को ये सब्ज़ी आम के सीज़न में एक बार ज़रूर बनानी चाहिए और इसे स्टोर करके भी हम फ्रिज में भी रख सकते हैं। कम से कम 6 महीने तक इसका हम लुत्फ़ उठा सकते हैं। मेथी के थेपले, लौकी के थेपले, उसके साथ तो ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है। तो एक बार इसे ज़रूर से बना के देखिएगा और मुझे comment करके बताना कि आपको इस सब्ज़ी की रेसिपी कैसी लगी। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ज़रूर से कर दीजिए, क्योंकि आगे भी मैं ऐसी चटपटी टेस्टी रेसिपीज़ लाती रहूँगी। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा, जिससे आगे के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। इसलिए मैं हमेशा ही कहती हूँ, खाते रहिए, खिलाते रहिए और खुश रहिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ।